पोस्ट ऑफिस के अंदर सुकन्या समृद्धि के अंदर ब्याज जो आपको मिलेगा उसका पता आपको दो अप्रैल को लगेगा, लेकिन आप यहाँ पर खुद से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपनी पासबुक ले लेनी है। मेरे पास में ये सुकन्या का एक स्टेटमेंट है जहाँ से मैं आपको करके बताऊंगा। यहाँ पर आपको खास बात का ये ध्यान रखना है कि पाँच तारीख से लेके अंतिम तारीख के बीच में जो भी कम से कम बैलेंस है, यानी कि जो पाँच तारीख को बैलेंस है वो आपको लिख देना, क्योंकि सुकन्या के अंदर विड्रॉल होता नहीं है, तो आप सीधा सा यहाँ पर पाँच तारीख को जो बैलेंस है या पाँच से पहले जो बैलेंस है वह बैलेंस आपको यहाँ पर लिख लेना है। जैसे ये मेरे पास में एक स्टेटमेंट है जिसके अंदर चार चार दो हज़ार तेईस को कुछ पैसे जमा हुए थे और इस प्रकार से उस समय बैलेंस जो है चार लाख चौवन हज़ार उन्नीस रुपये हो गया था। उसके बाद में तीन तारीख को और जमा हुआ है तो यहाँ पर चार लाख चौवन हज़ार पाँच सौ उन्नीस रुपये हो जाएंगे। सुकन्या में आपको पता ही है कि पाँच तारीख से पहले यदि आप पैसे जमा करवाते हैं तो पूरे महीने का ब्याज यहाँ पर मिल जाता है। जून की अगर हम बात करें तो एक जून और तीन जून को यहाँ पर पैसे जमा हुए थे, तो तीन जून वाला बैलेंस आपको यहाँ पर लिख लेना है। अगर किसी महीने में कुछ भी बैलेंस जमा नहीं हुआ है तो आपको पिछले महीने की जो लास्ट तारीख को जो बैलेंस था वो बैलेंस आपको यहाँ पर लिख लेना है। तो इस प्रकार से आपको पिछले साल के अप्रैल से लेकर मार्च तक का जो बैलेंस यहाँ पर यानी कि आईबीबी आपको यहाँ पर लिख देनी है और उसके बाद में आपको क्लिक करना है सबमिट पर। तो सबमिट करते ही यहाँ पर आपका ब्याज यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर इस खाते के अंदर जो इस साल का ब्याज होगा वो चालीस हज़ार छः सौ उनपचास रुपये होगा। यदि आप किसी पिछले साल की कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पर ब्याज दर को चेंज भी यहाँ पर कर सकते हैं और ब्याज दर चेंज करने के बाद में आपको वापस से सबमिट करना है। पोस्ट ऑफिस की सभी स्कीम के इसी प्रकार के कैलकुलेटर हमारे ऐप के अंदर आ चुके हैं, तो आप हमारी ऐप postal dost को डाउनलोड जरूर करें। उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।